आंसर क्या होगा, या चलो देख के मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा एक बार, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप अभी रोक दें। देखिए क्या नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिरपन, ये मेरे को यहाँ से कोस है या क्या सा, इसमें कुछ गड़बड़ी लग रही है, वैसे आन तो जाना चाहिए आंसर इससे भी, वैसे तो कोई गड़बड़ी नहीं है। देखता हूँ एक बार फिर से, छः और हमारे पास कितना हो गया ये पैंतालीस बटे दो, और दूरी कितनी दे रखी है इसने हमारे पास तीन सौ मीटर, तो ये हो गया समय, अरे हमें टोटल ये रखें, ठीक है तीन सौ, दो से अगर हम इसको काटे भी, दो तिया छः, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, छः हो जाएगा, तीन से काट देंगे हम, दो तिया छः, तीन तिया नौ, नौ गुणा पैंतालीस। चलो इसको आप अभी रोक दें, इसको नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका सॉल्यूशन आपको बता दूंगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर चौवन। देखिए क्वेश्चन नंबर चौवन में आपसे क्या कहा उसने, देखिए question number fifty four, fifty four में कहा तीन सौ साठ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, तो एक सौ चालीस मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में तय करेगी। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। तो समय बराबर क्या लगा दें आप, दूरी बटे चाल। तो दूरी तो हमारे पास टोटल कितनी हो गई तीन सौ साठ, और ये कितनी एक सौ चालीस मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, तो ये तो टोटल दूरी हो गई। और नीचे चाल कितनी है वो पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो किससे कर दोगे पाँच बटे अट्ठारह से कर दोगे, बस कैलकुलेशन करें और आंसर आ जाएगा। तो आप इसको कैलकुलेशन करोगे, ऊपर जोड़ोगे जीरो, छः चार दस, तीन चार और एक कितना हो जाएगा पाँच, और नीचे पैंतालीस गुणा पाँच और ऊपर क्या हो जाएगा अट्ठारह। पाँच से भाग कर दो कितना दो, फिर से नौ से नौ दूनी अट्ठारह, नौ पंजे पैंतालीस, पाँच से भाग कर दो पाँच दूनी दस और बीस दूनी कितना आ जाएगा चालीस सेकंड। तो उसका राइट आंसर कितना हो जाएगा। तो देखिए ये जो हमने अब तक देखे तो ये चाल पर देखे हैं, औसत पर देखे हैं, औसत चाल बराबर और एक समय बराबर। तो ये अभी तक तो हमारे पास एक ही फॉर्मूला चल रहा था, औसत बराबर औसत चाल बराबर कुल दूरी बटे कुल समय, उसी से समय पूछा और चाल पूछा। देखिए अब जो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, अब अच्छे क्वेश्चन है, यहाँ से जितने भी स्टार्ट होंगे क्वेश्चन नंबर पचपन से, तो ये एक फॉर्मूला याद रखेंगे। देखिए त्वरण क्या होता है, पहले मैं आपको त्वरण समझाना चाहता हूँ। देखिए क्योंकि जो सारे numerical बनेंगे ये अच्छे क्वेश्चन है यहाँ से, फिजिक्स के जो numerical बनते हैं तो वो यहाँ से बनेंगे। अभी तक तो ये मैथ चल रहा था एक तरीके से, आप ऐसे समझे। तो देखिए कॉन्सेप्ट समझे, पहले ये कह रहे हैं त्वरण क्या होगा। देखिए अगर हम त्वरण की बात करें, त्वरण क्या होता है, इसको इंग्लिश में कहते हैं त्वरण को एक्सेलरेशन। जैसे हमारी बाइक होती है, पहले आप रेस देते हो, मान लो पहले तीन किलोमीटर प्रति घंटे से चल रही है, फिर तुम्हारी छः हो गई, अगली में नौ हो गई, फिर बारह हो गई, ये बढ़ती जा रही है मतलब ऐसे। तो ये तुम एक्सेलरेट करते हो गाड़ी को, तो गाड़ी की क्या हो रही है, स्पीड बढ़ती जाती है, तो उसको क्या कह देते हैं हम, उसे त्वरण कह देते हैं। तो ये त्वरण बराबर कैसे निकलेगा, देखिए जो आपका पहला मान लो मोटरसाइकिल आपने स्टार्ट करी, तो एक तो होता प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग कह लो या प्रारंभिक चाल, तो इसे किससे प्रेजेंट करेंगे, यू से। एक और होता अंतिम वेग या अंतिम चाल, तो इसे किससे प्रेजेंट करेंगे हम, वी से, ठीक। तो अब देखिए जब शुरू में आपकी गाड़ी होगी तो उसका प्रारंभिक तो वेग क्या होगा, यू, और जब अंतिम चाल क्या हो रही होगी वी, तो मैं आपसे कहूँ कि मुझे त्वरण बताओ कितना होगा। मान लो पहले तुम्हारी गाड़ी की चाल कितनी है पचास, और अब तुम्हारी गाड़ी की चाल कितनी हो गई सौ, तो तुम्हारा कितनी बढ़ गई वो पचास बढ़ी, तो ये बढ़ी कैसे, इसको ही कहते हैं त्वरण। जो ये बढ़ा हुआ पचास है ये क्या त्वरण, तो ये निकलता कैसे ए बराबर, तो जो बाद वाला सौ है उसमें से तुमने पचास घटाए होंगे तभी तो बता रहे हो पचास, तो ये फॉर्मूला बन जाता कि ए बराबर होता V minus U, V minus क्या हो जाता यू, और जो ये कुछ हुआ होगा समय तो लगा होगा तो बटे में क्या टी से भाग कर देते हैं, तो ये एक फॉर्मूला बन जाता कि ए बराबर, ए बराबर अंतिम वेग मतलब v माइनस प्रारंभिक वेग मतलब यू और बटे में जितना भी समय लगा वो। अगर मैं इसकी मल्टीप्लाई कराऊं तो देखें क्या होगा, ध्यान से मेरे साथ, इसकी इसमें मल्टीप्लाई करा दो तो ये ए टी हो गया, या we minus you हो गया। तो अगर इसको रखूँ मैं तो वी इधर चला जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा, तो you plus क्या हो जाएगा हमारे पास ए टी, तो u plus में क्या हो जाएगा ए टी। तो ये गति की पहली समीकरण भी बन जा। तो अब हम NUMERICAL देखने वाले हैं, या तो गति की पहली समीकरण कह लो या त्वरण पे एक ही बात है। तो इससे संबंधित क्वेश्चन अब सारे अच्छे बनने वाले हैं, तो ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से आप। क्वेश्चन नंबर पचपन से अच्छे क्वेश्चन जो फिजिक्स के यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे। सिंपल ही क्वेश्चन है, आए हुए हैं। देखें क्वेश्चन नंबर आप ध्यान से देखें, क्वेश्चन नंबर ये हमारे पास है चौवन। पहले क्वेश्चन नंबर चौवन तो हमने बना लिया, अब आप देखें क्वेश्चन नंबर पचपन को। देखें पचपन क्या कह रहा है। देखिए इसमें दो तीन बात और याद रखेंगे। जब वो आपसे कहे ना विराम अवस्था में, या फिर आपसे कहे विराम अवस्था का मतलब होगा प्रारंभिक वेग, और प्रारंभिक वेग का मान जो अगर आपको आप कह देते ना प्रारंभिक वेग कोई विराम अवस्था में, तो वहाँ पे ऑटोमेटिक ही इनडायरेक्ट वे में आप समझना वो किसका मान दे रखा यू का, और यू का विराम अवस्था या स्थिर अवस्था में तो यू का मान कितना हो जाता जीरो। भाई कोई गाड़ी खड़ी है तो शुरू में चल नहीं रही होगी, तो चल नहीं रही होगी तो उसका प्रारंभिक वेग क्या हो जाएगा जीरो। तो अगर आपसे ऐसे कहता है ना कोई स्थिर अवस्था में या विराम अवस्था में, तो वहाँ यू का वी का मान कितना मानेंगे हम अपने पास से जीरो। तो क्वेश्चन नंबर पचपन में देखें तो एक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था में, स्थिर का मतलब फिक्स है, वो खड़ी है एक जगह, तो स्थिर होगी तो उसकी चाल कितनी होगी जीरो होगी, प्रारंभिक वेग क्या हो रहा होगा जीरो, तो यू का मान तो हमारे पास कितना आ गया जीरो। अब देखें समय बराबर क्या कह रहा टी, टी बराबर कितना हो गया दो सेकंड, और पाँच सेकंड की गति प्राप्त कर लेती है, मतलब अंतिम चाल कितनी होगी उसकी पाँच मीटर प्रति सेकंड। तो आपसे क्या पूछ रहा वो, उसने पूछा एक वस्तु स्थिर अवस्था में चलना आरंभ करती है तो यह दो सेकंड में पाँच मीटर प्रति सेकंड की गति का, तो वो आपसे क्या पूछना चाह रहा है इसमें त्वरण पूछना चाह रहा। तो आप लगा दें अभी समीकरण ए बराबर क्या बताया था v माइनस यू और अपॉन में क्या बताया था टी। तो v का मान तो कितना हो गया हमारे पास पाँच, v का मान कितना हो गया पाँच, u का मान है जीरो और टी का मान कितना दो, तो पाँच का आधा कितना होता ढाई, और इसका मात्रक याद रखेंगे क्या होता मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, त्वरण का मात्रक होता मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ऐसा ऑप्शन देख लें कौन सा हो जाएगा ए, ढाई मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन चलेंगे, सारे अच्छे क्वेश्चन हैं, तो ध्यान से देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा, क्वेश्चन नंबर हमारे पास फिफ्टी सिक्स। देखिए फिफ्टी सिक्स में कह रहा एक कार सड़क के किनारे पॉइंट पाँच पॉइंट पाँच सेकंड में ज़मीन पर आ जाती है। सड़क के किनारे से गिरकर मतलब ऊपर से गिर रही है और कहाँ पर आ जाती है, पॉइंट पाँच सेकंड में ज़मीन पर आ जाती है। तो कह रहा अगर जी का मान दस हो तो ज़मीन से टकराने पर इसकी गति क्या होगी। तो मतलब क्या पूछ रहा, अंतिम वेग। तो देखें ऊपर एक और बात याद रखें, जब अगर हमारे पास कोई चीज़ शुरू में प्रारंभिक वेग दे रखा हो तो प्रारंभिक वेग क्या मानते हैं उसका, फिर हम जीरो। अगर कोई ऊपर से भी वस्तु गिरती है, दो कंडीशन, एक तो विराम अवस्था में यू का मान जीरो होगा, अगर कोई ऊपर से चीज़ भी गिर रही होगी ना तो ऊपर से चीज़ गिरती है तो उसका मतलब वो विराम अवस्था में है शुरू में, और तो विराम अवस्था में यू का मान कितना होता है, जीरो। तो डायरेक्ट फिर से देखें, वही लगाएँ, गति पूछ रहा तो v बराबर क्या बताया था अभी, you plus क्या होती है समीकरण ए टी। तो अंतिम मान पूछ रहा v का मान, जी जो कह रहा है ज़मीन से टकराते समय, तो लास्ट वेग पूछ रहा है इसका। तो देखें तो v का मान, u का मान तो क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि कहाँ से गिर रही है, सड़क के किनारे से नीचे गिर रही ज़मीन पर, तो मतलब u का मान तो क्या हो गया जीरो। A का मान दे दिया उसने, a का मान मतलब g की तरह काम कर रहा होगा, g का मान कितना हो जाएगा हमारे पास दस, तो g का मान हमने रख दिया दस, गुरुत्व त्वरण g की तरह काम कर रहा होगा एक्सेलरेशन। और t का मान कितना दे दिया हम उसने अपने पास से, t का मान दे रखा पॉइंट पाँच सेकेंड में, तो इंटू पॉइंट पाँच। तो देखें पॉइंट पाँच हटाऊंगा नीचे से एक दिख तो कट गया, तो v बराबर कितना आ जाना चाहिए हमारे पास, पाँच मीटर प्रति सेकंड। तो v का मान बोल देंगे पाँच मीटर प्रति सेकंड, ये इन्वर्स हो रखा होगा, ऑप्शन देख लें क्वेश्चन नंबर छप्पन के ऑप्शन है पाँच मीटर प्रति सेकंड इन्वर्स, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो अच्छे क्वेश्चन है, यहाँ से इसको देखें, बार बार प्रैक्टिस करें, यहाँ से मोस्ट पक्का बनेगा ये क्वेश्चन, यहाँ से पूछता ही पूछता, हर बार पूछता। देखें अट्ठारह में क्या इस बार को पेपर आएगा तो उसमें भी पूछेगा। तो देखें ध्यान से फिर से प्रैक्टिस करो, देखो जैसे अभी वो क्वेश्चन बने ऐसे ये वाले बनते चले जाएंगे। अभी शुरू में बस देखते चले जाएं पाँच छः क्वेश्चन की हो क्या रहा है इसमें। देखिए ये सेकंड है तो इसका मतलब कि कस किसका मान देता है, लिख लें अगर आपको नहीं पता। तो ये तो कितना हो गया हमारे पास पाँच सेकंड, तो ये तो हो गया हमारे पास टी का मान। छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए ये क्या होगी, चाल होगी, और क्या पूछ रहा आपसे, वो त्वरण पूछ रहा। ये कह रहा ना छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, मैंने बताया था जिसके पीछे किलोमीटर प्रति घंटा या मीटर प्रति सेकंड हो तो वो क्या होती है, चाल। तो इसका मान दे दिया यू, कितने में चल रही है, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वो चल रही है। तो हमारे पास यू हो गया और हमारे पास क्या हो गया, ये हो गया। तो वो पूछ रहा त्वरण, तो लगा दो त्वरण बराबर, तो त्वरण मतलब क्या, ए का मान, ए का मान, तो ए बराबर क्या होता, वी माइनस यू और अपॉन में क्या होता, टी। अब देखें यहाँ पे इसका अंतिम वेग क्वेश्चन नंबर सत्तावन में अंतिम वेग कितना, पहले छत्तीस थी और फिर कितनी हो रही, पहले तो छत्तीस और बढ़ के कितनी हो रही है चौवन। तो इसका मतलब किसका मान है, ये वी का मान है जो दूसरा दे रखा चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। तो लगा दें इसमें वी का मान तो कितना हो गया चौवन, यू का मान हमारे पास से कितना हो गया छत्तीस, और नीचे समय में कितना दे दिया उसने पाँच सेकंड। अब ये देखें किलोमीटर प्रति घंटा और नीचे कितना सेकंड, तो ऐसे कैसे काम चलेगा, तो इसको बदलें क्योंकि ऑप्शन किस में दे रखी है मीटर प्रति सेकंड में, तो आप इसको चेंज कर लें। ये तो हमारे पास है किलोमीटर प्रति घंटा, तो मीटर प्रति सेकंड में बनाने के लिए किससे भाग कर दोगे, पाँच बटे अट्ठारह से, तो आप इसको घटा लो।
चौदह में से छः जाएँगे, कितने बचेंगे? आठ। और चार में से तीन जाएँगे, कितना बचेगा? एक, और नीचे पाँच, और ऊपर ऐसी रख दें, पाँच बटे ये अट्ठारह ऐसी। अट्ठारह से अट्ठारह गया, पाँच दिया पंद्रह तो आंसर आ जाना चाहिए तीन। देखिए तीन आंसर आना चाहिए। कहाँ पे है क्वेश्चन नंबर सत्तावन का आंसर तीन। कुछ गड़बड़ी तो नहीं हो रही, एक बार देख लें फिर से आप। चेक करते हैं एक बार कैलकुलेशन फिर से। देखें, ये हमारे पास ठीक है, ये भी हमारे पास ठीक है, we minus you तो इसको हमने कर दिया पाँच बटे अट्ठारह, ठीक है। नीचे समय कितना लग रहा था पाँच तो आप इसको घटाओगे अट्ठारह। अच्छा ये पंद्रह, ये गलती से पंद्रह नहीं, यहाँ पे पाँच ये तो पाँच से पाँच कट गया, एक आना चाहिए तो आंसर आ जाएगा एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ये किसमें हमारे पास ए तो स्क्वायर में होगा तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, क्योंकि ऊपर जाके इनवर्स में हो जाएगा तो उसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। देखिए तीनों क्वेश्चन की दोबारा तैयारी करें इसको, और अब देखें अब करते चले जाएँ, वैसे बनते चले जाएँगे, अच्छे क्वेश्चन है तो इनकी आप प्रैक्टिस करें, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा ये बनते चले जाएँगे। अब देखें नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारे पास आ रहा है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। पहले तो देखें आप इसको पढ़ें ध्यान से, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन को क्या कह रहा, देखिए कह रहा बारह किलोग्राम, तो किलोग्राम का मतलब बारह ग्राम, तो इसका मतलब ये क्या दे दिया, एम, एम का मान दे दिया, ठीक है। कह रहा गोली दागने पर, गोली दागने का मतलब वो गोली की स्पीड बता रहा, और बैरल से बाहर निकलने पर गोली को मतलब एक बैरल का मतलब होता कहीं से गोली ड्राम व्राम से बाहर निकल कर आ रही है, तो निकलने में कितना समय ले रहा, पॉइंट जीरो सेकेंड। तो अब देखें ध्यान से, तो कह रहा उस वेग 300 मीटर, इस वेग का वेग 3 मीटर प्रति सेकंड करने पर बुलेट पर कितना बल आरोपित होगा। बहुत बढ़िया, देखें क्वेश्चन, एक फॉर्मूला होता है आप याद रखें, अब यहाँ से फॉर्मूले जुड़ते चले जाएँगे, इन फॉर्मूले को लिखो और काम चलता चला जाएगा। तो बड़े ध्यान से देखें, अभी हो रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से। शुरू में तो आपको ऐसे लगेगा कि क्या हो रहा, लेकिन अभी जैसे आप प्रैक्टिस करते चले जाओगे तो उसका आंसर बनता चला जाएगा। देखें ध्यान से, पहले आप 10-12 क्वेश्चन देख लें, फिर आप बनते चले जाएंगे। और इनकी बार बार प्रैक्टिस करो, बार बार प्रैक्टिस करो, नहीं समझ में आया दोबारा देखो, नहीं समझ में आया दोबारा देखो, फिर देखो कहाँ गड़बड़ी हो रही है। तो ये अच्छे क्वेश्चन है, अब ध्यान से देखें, मैं समझाता हूँ इस क्वेश्चन को। कह रहा बारह ग्राम, तो जिसके पीछे ग्राम मिले किलोग्राम मिले तो उसका मतलब वो क्या दे रखा उसने, मास दे रखा है। तो ये तो बारह ग्राम, ये क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, तो ये बारह ग्राम है, तो इसका मतलब एम का मान तो कितना दे दिया उसने, बारह ग्राम, ठीक, क्लियर है यहाँ तक। टी का मान देखें कितना दे रखा, टी का मान लिख लें ऐसी पॉइंट जीरो जीरो छः सेकेंड, ठीक है, ये आ गया। और उसका वेग दे रखा उसने, उसने वेग और दे रखा। देखिए इसका प्रारंभिक वेग तो पता नहीं, क्योंकि वो कह रहा ना कि जब उसे लगने में छः सेकंड लगते हैं तो उसका प्रारंभिक वेग तो हमें पता नहीं होगा, तो प्रारंभिक वेग तो u बराबर कितना होगा, जीरो, लेकिन अंतिम वेग पता, जब वो उसमें टकराने में तो 300 जाकर उसमें लगती होगी ना, तो 300 मीटर प्रति सेकंड से, तो u का मान तो पता नहीं और v का मान हमें दे रखा है। बस अब आप लगा दें किसमें, ए, ए पे निकाल दें पहले यहाँ से, ए बराबर क्या होता है, वी माइनस यू अपॉन में क्या होता है, टी। तो वी का मान हो गया तीन सौ, इसका मान हो गया जीरो और टी का मान कितना हो गया पॉइंट जीरो जीरो सिक्स। तो इसे यहाँ से कैलकुलेट करो, देखें ऊपर बढ़ाऊंगा तो कितनी जीरो पहुँच जाएंगी, एक दो तीन। तो देखें ऊपर तीन जीरो पहुँच गई, एक दो तीन है तो तीन, तो ऊपर कितना आ जाएगा हमारे पास, तीन से काट दो, तीन दूनी छः और दो पंजे दस, तो दो और इसके पीछे कितनी जीरो, चार, तो ये आ जाएगा फाइव एक दो तीन चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ए का मान मिल गया हमें पचास हज़ार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो लेकिन ये थोड़ी ना पूछा उसने, तो हमसे क्या पूछा, बल। अब आप जानते हैं एक फॉर्मूला कि F बराबर याद रखेंगे, F बराबर होता m इंटू ए, आगे पढ़ेंगे इसमें ये यूज़ होगा अब कि बल बराबर क्या होता द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो F बराबर होता एम ए, तो m दे रखा था उसने हमारे पास कितना है, बारह ग्राम। अब देखें ये किस में दे रखा, मीटर प्रति सेकंड में, तो ग्राम को किलोग्राम बना लेते हैं। तो किलोग्राम बनाने से हम किससे भाग कर देंगे, दस एक हज़ार से से भाग कर दो, तो ये किसमें आ गया, किलोग्राम में। और ए का मान कितना दे रखा, पचास हज़ार, एक दो तीन एक दो तीन, बारह पंजे साठ, तो कितना आ जाएगा छः सौ। बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन, तो देखो छः सौ न्यूटन आना चाहिए। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, इसको एक दो बार देख के बढ़िया बढ़िया प्रैक्टिस करें अपने पास, एक दो बार करोगे तो अपने आप समझ में आते चले जाएंगे। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर हमारे पास आ रहा अब फिफ्टी नाइन। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन में क्या कह रहा, ये बना दें तो आप सिंपल है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, एक कार का वेग पाँच मीटर प्रति सेकंड से आठ किलोमीटर प्रति घंटे मीटर इनवर्स से छत्तीस से जाता तो कार के त्वरण की गणना ज्ञात करें। तो जब भी एक वेग दे के दूसरा इतना हो रहा तो इसका मतलब ए बराबर डायरेक्ट लगाएं v माइनस यू अपॉन में क्या टी। वी का मान पहले तो कितना छत्तीस और पहले कितना था आठ, और बटे में कितना समय लग रहा पाँच। बस इसको हल कर दें, आंसर आ जाएगा। देखिए ये तो किलोमीटर प्रति घंटा है, तो और यहाँ मात्रक किस में, ये सेकंड में, तो इससे किससे भाग कर देंगे किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड बनाने में पाँच बटे अट्ठारह से। तो ऊपर आप घटा लो, सौ आठ सोलह में से आठ जाएंगे कितना आठ, और यहाँ पे कितना बचेगा हमारे पास अट्ठाईस, और बटे में पाँच और पाँच बटे अट्ठारह, पाँच से पाँच खत्म, दो से दो नीम अट्ठारह, दो एकम दो, दो चौक आठ, डिवाइड कर लो आंसर आ जाएगा। और कुछ कट रहा हो तो देखें काट लें कुछ, फिर से देखें गलती वलती तो नहीं हो रही कहीं पे कैलकुलेशन, क्योंकि ऑप्शन में मिल नहीं रहा, चेक करें एक बार ज़रा फिर से गलती कहीं पे हो तो नहीं। तो पहले हमारे पास ये ठीक है, प्रारंभिक वेग इतना, ये छत्तीस है, ठीक है, हमने छत्तीस में से आठ घटाया, ये भी ठीक है, और यहाँ पे हमने पाँच रखा, ये भी ठीक है, ये हमने पाँच बटे अट्ठारह, ये भी ठीक है। चेक करें देखें एक बार आप भी लोग ज़रा, मैं भी देख रहा हूँ, आप लोग भी देखें कहीं गलती तो नहीं हो रही एक बार। ये सब ठीक है, पाँच से पाँच कट गए ये भी ठीक है, नौ कट गए ये भी ठीक है, चौदह कट गए ये भी ठीक है। देखो कहीं पे गलती हो रही है, शायद हमसे कहीं गलती हो रही है।
देखिए गलती तो नहीं दिख रही मेरे को कहीं पे, आप देखना एक बार कैलकुलेशन देखें। पाँच सेकंड में आठ किलोमीटर प्रति घंटे से छत्तीस हो गई, तो पहले प्रारंभिक वेग हो गया आठ और अंतिम वेग कितना हो गया छत्तीस, ठीक है। और यहाँ पे नीचे समय कितना पाँच सेकंड और पाँच बटे अट्ठारह, कुछ भी गलती नहीं है कैलकुलेशन। और देख लें एक बार, पाँच से पाँच गया, ठीक है, और अट्ठारह दो नहीं अट्ठारह। देखिए ये क्वेश्चन में ज़रूर मिस प्रिंटिंग है। Question number fifty nine, question number fifty nine में मिस प्रिंटिंग है ये क्वेश्चन। आंसर तो कितना आएगा इसका चौदह पॉइंट नौ, मतलब नौ पॉइंटों में आएगा, नौ एकम नौ, तो वन पॉइंट कुछ आना चाहिए, लेकिन यहाँ ऑप्शन में दे ही नहीं रखा, तो ज़रूर कुछ ना कुछ मिस प्रिंटिंग है। इस क्वेश्चन के अगर हम देखें मिस प्रिंटिंग अगर पकड़ना चाहें, देखिए खुद भी दिख रहा आठ से छत्तीस हो रहा है ऐसे तो। देखिए अगर मैं इसको अट्ठारह लेके करता हूँ, अपने पास से सोच रहा हूँ मैं इसको कितना करना चाह रहा हूँ मैं अट्ठारह, तो अगर मैं यहाँ ए बराबर पहले कितना था छत्तीस और माइनस कितना अट्ठारह और समय कितना था पाँच, मैं करके देख रहा हूँ एक बार, देखते हैं क्या पता आंसर आ जाए। तो यहाँ कितना हो जाएगा पाँच बटा अट्ठारह, तो ऊपर घटाऊंगा इसमें से भी हमने घटाएंगे तो छत्तीस से अट्ठारह जाएंगे अट्ठाईस और नीचे पाँच, और यहाँ कितना हो गया पाँच बटे अट्ठारह, पाँच से पाँच अट्ठारह से अट्ठारह, एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ये ठीक है ये, लेकिन क्वेश्चन में ना आठ ना इसको कितना कर लें, इसके आगे एक और लगा लें हम, तो आठ, तो इस हिसाब से आंसर हमारा पहले वाला भी ठीक था, लेकिन यहाँ मिसप्रिंटिंग हो रही है अट्ठारह, तो इस हिसाब से आंसर कौन सा आ जाएगा सेकंड आ जाएगा। तो इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो जब आप इसे अट्ठारह समझ के करना आगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, देखिए फिर से त्वरण पूछ रहा, बना दें आप सिक्सटी क्वेश्चन नंबर। देखिए क्या कह रहा है स्थिर अवस्था, तो स्थिर अवस्था और विराम अवस्था समझते और ऊपर से गिरने समझते तो एक चीज़ समझे ना, एकदम तुरंत एक चीज़ दे दिया उसने हमें। किसका मान दे दिया क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में विराम अवस्था का मतलब है यू का मान कितना है जीरो, और एक मान दिखेगा दूसरा तो वो किसका होगा वी का, वो कितना हो गया बीस, और टी बराबर कितना दे दिया उसने हमें दस। तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दें आप इसमें अब कि ए बराबर वी माइनस यू अपॉन में टी, तो वी माइनस यू अपॉन में टी, तो v का मान बीस, यू का मान जीरो, टी का मान दस, तो बीस बटे दस और, और भाग कर दें तो कितना आ जाएगा दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ऑप्शन देखें कहाँ पर है दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, तो कौन सा हो जाएगा पहला। अच्छा क्वेश्चन, इसको बार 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 प्रैक्टिस करो, जितनी ज़्यादा बार प्रैक्टिस करोगे उतनी बार अच्छा होता चला जाएगा। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर इकसठ, देखें क्वेश्चन नंबर इकसठ में क्या कह रहा, कह रहा एक कार का वेग दस मीटर प्रति सेकंड से कितना, question number sixty one, sorry sixty one, एक कार पाँच सेकंड में अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा से बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा हो गई, तो कार का त्वरण ज्ञात करें। एक्सेलरेट का मतलब क्या होता है त्वरण, ए का मान ज्ञात करें। बिल्कुल अब देखो क्वेश्चन रिपीट होने लग जाएंगे, बिल्कुल जैसे भी बता रहे थे उसी तरीके से बनाएं। तो क्या पूछ रहा क्वेश्चन नंबर इकसठ में, बनाएं अब तो खुद ही। ए बराबर ये तो क्या वी किसका मान, पहला वी का मान, सॉरी you का मान, और ये क्या होता है वी का मान, तो v माइनस यू अपॉन में क्या रखेंगे टी, बाद वाला होता वी का मान, तो वी का मान कितना हो गया बहत्तर और यू का मान कितना हो गया अट्ठारह, तो ये तो ऊपर हो गया, नीचे समय कितने लगते हैं पाँच, ये किस में है लेकिन किलोमीटर प्रति घंटा है, और हमें बनाना सेकंड में, क्योंकि आंसर किस में दे रखे हैं मीटर प्रति सेकंड में, तो किससे भाग कर देंगे पाँच बटे अट्ठारह से क्या कर देंगे गुणा, तो आप इसको घटा दें, बारह में से आठ जाएंगे कितना बचेगा चार, और छः में से एक जाएंगे कितना चौवन, और बटे में कितना पाँच, और ऊपर पाँच बटे अट्ठारह, इसको इससे काट दें, अट्ठारह तीन चौवन, तो देखें तीन आ जाएगा, तो तीन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। अब सारे क्वेश्चन ऐसे ही चलेंगे, देखिए ध्यान से बनाते चले जाएं, आंसर आता चला जाएगा। कोशिश करें अपने आप बनाने की। अब बनाएं इसका आंसर, देखें बिल्कुल सेम ऐसी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बासठ बिल्कुल सेम बनाए। वी का मान दे रखा है, यू का मान दे रखा, टी का मान दे रखा, निकाल दें बिल्कुल तुरंत, करें अपने आप से। देखें फिर से ए बराबर v minus you upon में क्या करेंगे टी, बाद में कितना दे रखा बहत्तर, तो वी का मान हो गया बहत्तर, यू का मान कितना दे रखा अट्ठारह और बटे में टी कितना दे रखा दस सेकंड, तो बटे में दस सेकंड रख देंगे। फिर से ये किलोमीटर प्रति घंटा, तो किससे और भाग कर देंगे, गुणा कर देंगे पाँच बटे अट्ठारह से। तो अभी घटाया था बहत्तर में से अट्ठारह घटाएंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा ऊपर चौवन और नीचे कितना था हमारे पास दस और ऊपर पाँच और नीचे कितना हो गया ये अट्ठारह। बस कैलकुलेट करें आंसर आ जाएगा। जो कटरा काट दें अट्ठारह तिया चौवन, पाँच दूनी दस, तो तीन का आधा कितना हो जाएगा डेढ़। तो देखें डेढ़ ऑप्शन में हाँ जी डेढ़ है, तो देखिए डेढ़ ये भी है डेढ़ ये भी है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होना चाहिए, तो स्क्वायर ऊपर आके इन्वर्स होता तो लास्ट आंसर कौन सा हो जाएगा इसका डी, तो बासठ का आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर तिरसठ। देखें तिरसठ अच्छा क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में, सिंपल सा एक ही लाइन में आ जाएगा, लेकिन बड़े ध्यान से देखें। कह रहा एक यदि ऊपर फेंकी गई 25 मीटर प्रति सेकंड के वेग से, प्रारंभिक वेग हो गया, तो इसका मतलब ये किसका मान दे दिया तिरसठ में, ये दे दिया यू का मान 25 मीटर प्रति सेकंड। कहाँ से पहचान करिए, ये रहा प्रारंभिक वेग, और अपने उच्चतम बिंदु पर पहुंचेगा जब लास्ट में पहुंचता रहेगा पहुंचता रहेगा। जैसे मान लो एक गेंद आप ऊपर फेंकते हैं, फेंकते रहोगे फेंकते रहोगे तो लास्ट में रुकेगी भी तो, तो अंतिम वेग तो क्या हो जाएगा इसका यहाँ पे जीरो हो जाएगा। कह रहा कि जी का मान कितना दे दिया उसने हमें, जी का मान 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर दे दिया। तो वो पूछ रहा कि कितना समय लगेगा, तो लगा दें गति की समीकरण लगा दें। गति की समीकरण अब आप जानते हो, लगाएं सीधा गति की समीकरण क्या होता, टाइम पूछ रहा तो v बराबर बताया u plus A T, इसमें मान रख दें आंसर आ जाएगा। तो देखें v का u मान कितना हमारे पास, v का मान है सर हमारे पास जीरो, u का मान कितना हमारे पास पच्चीस, a का मान कितना हमारे पास, a मतलब g की तरह काम कर रहा होगा दस, और t का मान निकाल देंगे। तो देखिए ये इधर चला जाएगा तो दस टी बराबर कितना आ जाएगा टू पच्चीस हो जाएगा, तो टी से भाग कर देंगे कितना आ जाएगा हमारे पास टू पॉइंट फाइव। तो टू पॉइंट फाइव देखें ऑप्शन में है नहीं, टू पॉइंट फाइव तो नहीं है, देखें कहीं पे कुछ गलती तो नहीं हो रही। क्वेश्चन नंबर तिरसठ में फिर से पच्चीस दे रखा ठीक है, ये भी दे रखा ठीक है, तो हम इसको इससे भाग करेंगे टू पॉइंट फाइव ही आना चाहिए। इसमें देखें फिर से मिस प्रिंटिंग कर रखा है, ये ना टू पॉइंट फाइव यहाँ पे ना ये हटेगा यहाँ से, ये टू पॉइंट फाइव, तो राइट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा ये आप चेक कर लेना, गूगल चेक करना, बुक में चेक कर लेना, यही होगा, ये मिस प्रिंटिंग कर रखी है इस क्वेश्चन में, तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर चौंसठ। अब देखें बनाते चले जाएं, अब खुद अब क्वेश्चन बनते चले जाएंगे बहुत। अब देखें इस क्वेश्चन को और देखें, फिर आप अपने आप बनाते चले जाएं। देखें क्या कह रहा बड़े ध्यान से, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर। पहले में बोला उसने कि चार सेकंड में देखें एक स्थिति है, तो प्रारंभ में ना स्थिति अवस्था में तो यू का मान इसका मतलब कितना हो जाएगा, यू का मान हो जाएगा जीरो।
फिर कह रहा समान त्वरण से एक उस पर चलती है तो टी बराबर कितना हो जाएगा, चार सेकंड। और कह रहा बीस बीस मीटर प्रति सेकंड का वेग प्राप्त कर लेती है, तो मतलब वी का मान कितना हो गया, बीस। तो कार का त्वरण पूछ रहा, ए का मान पूछ रहा, तो लगा दें question number sixty five four का आंसर। तो देखें क्या करेंगे हम, v बराबर क्या होता है, u plus A T, इसमें मान रख दें आंसर आ जाएगा। V का मान कितना हमारे पास, v का मान हो गया सर बीस, u का मान हमारे पास कितना हो गया जीरो, a का मान हमें निकालना, t का मान कितना हो गया चार, कैलकुलेट करें आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से देखें बीस और यहाँ कितना बचा फोर ए, चार पंजे बीस, तो ए का मान पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा हमारे पास, राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर पैंसठ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखें, बहुत ही ईजी सवाल है। V बराबर u plus A T इसी में लगेगा और सीधा आंसर आ जाएगा। एक कार बहिर्गत भाग से गिरती है, मतलब ऊपर से गिर रखी है, तो u का मान तो कितना आ जाएगा जीरो, t बराबर हमारे पास कितना हो जाएगा पॉइंट नाइन सेकेंड, और g का मान कितना हो गया हमारे पास दस। तो इस दौरान उसकी चाल ज्ञात करो। तो इसका मतलब क्वेश्चन नंबर पैंसठ में क्या पूछा जा रहा है हमसे इनडायरेक्ट वे में, v का मान पूछ रहा है। तो v बराबर क्या होता है u plus A T, v का मान हमारे पास क्या आ जाएगा u plus A T. तो रखें इसमें v का मान हमारा, u का मान तो कितना हो गया जीरो, a का मान हमारे पास कितना हो जाएगा, a का मान मतलब g का मान, g का मान कितना हो जाएगा दस, a और g बराबर होते हैं, और t का मान कितना हो गया पॉइंट नाइन, पॉइंट हटाऊंगा नीचे कितना आ जाएगा दस, कट जाएगा, तो v बराबर नाइन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ का आंसर देखें तो ये आ जाएगा नाइन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। अब बनाए देखें इस क्वेश्चन को अपने आप करें कोशिश, अब देखिए बनने लग जाएंगे। देखें तो थ्योरी वाला बता दें, थ्योरी का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास छियासठ, छियासठ का तो है ना, सॉरी अभी तो छियासठ आप बनाएंगे, छियासठ नहीं सॉरी सड़सठ होते हैं, छियासठ बनाएं। क्वेश्चन नंबर ये छियासठ ये बनाएं, देखिए अपने हिसाब से क्या आंसर होगा और मेरे को उसका आंसर बताएं। करें कोशिश डायरेक्ट देखें डायरेक्ट क्या क्या दे रखा देखें, गति का वही पहली समीकरण लगाएं और आंसर बताएं। कह रहा क्वेश्चन नंबर छियासठ में डेढ़ सौ किलोग्राम द्रव्यमान है, ठीक है डेढ़ सौ किलोग्राम द्रव्यमान हो गया हमारे पास। पाँच सेकंड में इतने से इतने का वेग, तो देखें ये तो घुमाने के लिए दे रखा है इसने, पाँच सेकंड में पहले इतनी थी इतनी थी, तो पहला वेग ये हो गया, अंतिम वेग ये हो गया, टी दे रखा है तो घुमाने के लिए दे रखा। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखें, अच्छा क्वेश्चन, we का यू का मान तो कितना पहले छः, और वी का मान कितना हो गया सोलह, और टी बराबर कितना दे दिया उसने पाँच, तो लगा दें वी बराबर क्या बताया था you plus A T, तो यू का मान तो कितना हो गया छः, ए का मान किसके मान करेगा देखिए हमारे जी के मान की तरह, और जी का मान नहीं दे रखा तो अपने पास से सपोज कर लेते हैं। अच्छा त्वरण तो पूछा ही है तो त्वरण तो रख दो, ए का मान ऐसी रहने दो, और टी का मान कितना पाँच, और वी का मान कितना दे रखा हमारे पास, वी का मान दे रखा सोलह, बस इसे हल कर लो। तो इधर जाएगा कितना बचेगा दस, इसमें से घट जाएगा छः, सोलह में से छः जाएंगे कितना दस, और यहाँ ए इंटू फाइव, पाँच से काट दो तो ये बराबर कितना जाएगा हमारे पास पाँच दूनी दस, तो दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। देखें ऐसा ऑप्शन होगा ज़रूर, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सेकंड वाला हो जाएगा।
देखिए क्वेश्चन नंबर सड़सठ मौखिक दे रखा और 2018 का आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ में कह रहा तत्कालिक वेग और औसत की स्थिति क्या करनी है हमें। देखें तत्कालिक वेग और औसत वेग कब बराबर होगा, जब वस्तु कैसे चल रहे होंगे। तो देखें जब वस्तु क्या होनी चाहिए, दोनों तरफ से बराबर, जो वेग होना चाहिए वही औसत वेग, मतलब जो शुरू से चल रहे हो और वही बार बार वही रहना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए। तो वो कब हो सकता, जो पहले वाली चाल हो और जो बाद वाली चाल हो वो आपस में क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। और जब पहली चाल और बराबर चाल होगी तो बताऊँ, जैसे मान लो बाइक है, बाइक आपने पाँच की स्पीड से स्टार्ट करी, बाइक आपने पाँच की स्पीड से और पाँच ही चलती रही, वो जब भी चलाई तुमने पाँच ही चलाई पूरी ज़िंदगी, मान लो पाँच की स्पीड पे से स्टॉप कर लिया, तो उसमें त्वरण थोड़ी ना बढ़ेगा, एक्सेलरेट थोड़ी ना हो रही छः सात, तो उसमें जब वेग और औसत वेग तो तभी बराबर हो सकते हैं जब उसमें त्वरण क्या कर दिया जाए, शून्य कर दिया जाए, तभी क्या होंगे, जो वेग है तत्कालिक वेग भी और औसत वेग क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। मान लो भाई बाइक है, आज हम दस की स्पीड से चला रहे हैं तो हमेशा हम उसे दस की स्पीड से चलावें, मतलब जब स्टार्ट ही करें तभी दस की स्पीड डल जाए एक तरीके से, मतलब मान लो किक मारी एकदम भगली और दस की स्पीड से चलती रहती है वो, तो उसका मतलब उसमें कभी त्वरण नहीं होगा। तो त्वरण शून्य जब होगा जब तत्कालिक वेग और औसत वेग के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर अड़सठ, देखिए इसको बनाएं अब अपने आप क्वेश्चन नंबर अड़सठ को, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ पहले कोशिश करें देखिए खुद ही करने की। क्वेश्चन नंबर अड़सठ में क्या कह रहा, एक कार बहिर्गत भाग से गिरती है और पॉइंट मतलब वन सेकंड में ज़मीन पर गिर जाती है, तो ज़मीन से टकराने पर इसकी गति क्या होगी। मैंने बताया था जब ऊपर से कोई गिरती है तो तुरंत यू का मान कितना मान लेंगे अपने पास से, मैं मैंने बताया था जीरो, तो मानो यू का मान तो जीरो मानो इसमें, और बाकी इसको बनाए देखें आगे से अब आप।